राहूल द्रविट ने आस्टेलिया के खिलाब रचा जित का चक्रव्यू और जित के लिए बनाया महा प्लान और द्रविट ने किये तिन सबसे बड़े मेच विनर बाहर क्या है पूरा मामला बताएंगे इस वीडियो में तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना और की जिम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए राहूल द्रविट एक सटिक प्लेइंग 11 खिलाना चाहेंगे आस्टेलिया की खिलाब जिसमें इन तीन खिलाडियो को राहूल द्रविट बाहर का रास्ता दिखा देंगे अगर इन तीन प्लेयरों में सबसे पहले प्लेयर की बात की जाई तो वो केल राहूल होने वाले है राहूल ने बिते कुछ दिनों में जिस तरह का खेल दिखाया है उसे देखते हुए द्रविट साब राहूल को बाहर कर सकते हैं दूसरे खिलाडी के रूप में द्रविट साब की नजर में युजविंदर चहल भी है चहल ने भी कुछ खास कमाल नहीं किया है और बेंच पर बेठे कुल्दी प्यादव अपने मोके की तलाश में हैं तिसरे खिलाडी के रूप में स्रेयर्स आयर है हाला कि आयर अपनी चोट की वज़े से बाहर हुए है अब देखना दिल्चस्प होगा कि द्रविट साब स जग किसे मोका देते हैं वेसे आपके हिसाब से स्रेयर्स के जग सुरिया या संजू किसे मोका मिलना चाहिए कमेंट करके जरूर बताना वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना चैहिंद चैहिभारत